यूपी में दो दबंगों ने बिजली विभाग के अधिशासी अभियंता के घर में घुसकर तोड़फोड़ की और उनके परिवार से मारपीट की। सूचना मिलने पर घटना स्थल पर पहुंची पुलिस ने दोनों को हिरासत में ले लिया और दोनों के खिलाफ मामला दर्ज किया। पीड़ित अभियंता के मुताबिक दोनों आरोपी अपने आप को bjp का नेता बता रहे हैं। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है।
आज शाम को एक व्यक्ति गाजी बस्ती हैं, इन्होंने फ़ोन किया था। जब मैं 7 बजे के बाद ऑफिस से जा रहा था तो इन्होंने कहा कि मैं आपसे मिलना चाहता हूँ घर पे। मैं घर पे नहीं, आप ऑफिस में मिल लीजिए, जो भी बात है आप ऑफिस में कर लीजिए। बोले नहीं, मुझे घर पे मिलना है। मैं घर पे हम नहीं मिल पाएंगे आपसे, और हम आप आ गए घर पे। फिर ये 9 बजे के आसपास, 9:30 बजे जब मैं खाना खा रहा था तो ये दो लोग आए और उन्होंने मेरे घर के चारों तरफ से दरवाज़ों को और बैल को पीटना शुरू कर दिया। मेरे किचन का सामान जो रखा था उसको गिरा लिया और हम, हमारे बच्चे, पत्नी सब भयभीत हो गए हमसे। फिर हमने 100 नंबर को डायल किया, फिर अपने SDO को बुलाया हमने, भैया आ जाओ, देखो ज़रा क्या मामला है। ये कह रहे थे कि हमारे नेता को ये कर दिया, कनेक्शन काटा। हमने पूछा इनसे SDO से, उन्होंने कोई कनेक्शन नहीं काटा है, तो बात ही खत्म हो गई। जिस नेता का इनाम ले रहे हैं उनसे मेरी रोज़ 2-4 बार बात होती है।
यूपी के जनपद जालौन में उज्ज्वला दिवस पर भाजपा सांसद और विधायक ने गरीबों को गैस सिलेंडर बांटे। उज्ज्वला दिवस समारोह में आदित्य गैस सर्विस द्वारा उज्ज्वला योजना के तहत निःशुल्क गैस सिलेंडर का वितरण किया गया। कार्यक्रम में पहुंचे सांसद भानु प्रताप सिंह वर्मा और मुख्य अतिथि विधायक मूलचंद निरंजन ने गरीबों को गैस सिलेंडर बांटे। इस दौरान भाजपा सांसद भानु प्रताप सिंह वर्मा ने कहा कि उज्ज्वला योजना मोदी सरकार की ऐसी योजना है जिससे हर गरीब माता बहनों को लाभ हुआ है। कई सरकारें आई और गई, लेकिन इतनी बड़ी योजना किसी ने नहीं चलाई।
बहुत अच्छा महसूस हो रहा है जो हमें मिला है। इससे हम बहुत खुश हैं कि हमें ये मिला है और जो भी लोगों को नहीं मिल पाया है तो उन लोग के लिए लग रहा है कि मिलना चाहिए सबको। जिस जिसके लिए मतलब ये योजना मिली है तो उन सबको मिलना चाहिए, ज़रूरी है, आवश्यक है। उन लोग बहुत लोग परेशान हो रहे हैं चूल्हे से, इस वजह से गैस उन लोग को उपलब्धि हुई है, हमें बहुत अच्छा लग रहा है।
औरैया में सदर विधायक रमेश दिवाकर छात्रवृत्ति की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन कर रहे छात्र छात्राओं से मिले, जहां उन्होंने छात्रों से मिलकर एक विवादित बयान दे डाला। उन्होंने कहा कि छात्र सरकारी नौकरियों की उम्मीद छोड़ दें। गौरतलब है कि छात्र और छात्राएं अपनी छात्रवृत्ति की मांग को लेकर धरना दे रहे थे, जहां विधायक ने सार्वजनिक रूप से छात्रों को कहा कि आप सबको सरकारी नौकरी नहीं मिल सकती, कई प्राइवेट कंपनियां आ रही हैं, उसमें कोशिश करनी चाहिए। विधायक के इस बयान के बाद छात्रों का मनोबल कम हुआ है।
विधायक जी आए थे, उन्होंने हमारी बात तो सुनी नहीं, अपनी बात लगा दी। उन्हें ये नहीं पता यहाँ पर टेट के स्टूडेंट नहीं बैठे, यहाँ पर छात्रवृत्ति के लिए हम यहाँ पर बैठे, हमें छात्रवृत्ति चाहिए। कहने लगे आप लोगों को सरकारी नौकरी सभी को नहीं मिलेगी। वो सीधा प्रधानमंत्री की योजना पर आ गई कि पकौड़ा बेचेगी।
हम लोग यहाँ छात्रवृत्ति के लिए आए हैं, तो वैसे हम लोग बैठे हैं, बस विधायक जी आए, उन्होंने अपना आश्वासन दिया कि सभी को सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी। अब उनसे ये पूछ के बता दीजिए, यहाँ हम स्कॉलर लेने आए हैं कि अब सरकारी नौकरी लेने आए हैं।
बुलंदशहर के सिकंदराबाद में सपा के ब्लॉक प्रमुख पुष्पेंद्र के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया, जिसके बाद बीडीसी मेंबरों ने वोटिंग की, जिसमें bjp समर्थित मनीष भाटी विजय हुए। जिसके बाद सपा ब्लॉक प्रमुख ने प्रशासन पर दबाव में कार्य करने का आरोप लगाया। वहीं इस दौरान ब्लॉक के बाहर हर्ष फायरिंग शुरू हो गई, जिसको लेकर दोनों प्रत्याशियों के समर्थकों के बीच नोकझोंक हुई। मौके पर मौजूद पुलिस ने दोनों के समर्थकों को अलग अलग किया, जिसके बाद दोनों प्रत्याशी एक दूसरे के समर्थकों पर फायरिंग का आरोप लगा रहे हैं। वहीं पुलिस पूरे प्रकरण की गहनता से जांच कर रही है।
आज सिकंदराबाद ब्लॉक में अविश्वास मत हुआ था, उसमें जो वर्तमान प्रमुख है वो उसमें हार गए और विश्वास जो मत था वो पारित हो गया। उसके बाद हम लोग वहां से आ रहे थे और शांतिपूर्ण तरीके से हम वहां से आ रहे थे। जैसे ही इनके ऑफिस के सामने पहुंचे, वहां पथराव और गोली उन्होंने चलानी शुरू कर दी। हम तो प्रार्थना करते हैं ईश्वर से, क्योंकि पुलिस पीछे ही थी, इंस्पेक्टर भी हमारे पीछे ही था। रंगे हाथ उन्होंने लोग भी पकड़े हैं, 2-3 गाड़ी तोड़ दी, शीशे वीसे तोड़ दिए।
उत्तर प्रदेश के सीतापुर में खुलेआम एक युवक को बजरंग दल के लोगों ने बुरी तरह से पीटा, लेकिन वहां मौजूद लोग खामोशी से सब कुछ देखते रहे। किसी ने भी उस लड़के को बचाने की हिम्मत नहीं दिखाई, लेकिन किसी ने घटना का वीडियो बनाकर सोशल media पर जरूर डाल दिया। इस बारे में वहां मौजूद वन विभाग के दरोगा का कहना है कि ये लोग खुद को बजरंग दल के लोग बता रहे हैं और जिसे पीटा जा रहा है वो दूसरे समुदाय की युवती को प्रेम जाल में फंसाकर लव जिहाद करने की बात कह रहे हैं। वहीं पुलिस का कहना है कि अभी तक थाने में इस घटना की शिकायत नहीं आई है, लेकिन शिकायत मिलते ही इस मामले में कार्रवाई की जाएगी।